Hello traders, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों, टाटा स्टील पे मैं आपको एक लेवल प्रोवाइड किया था 164, ठीक है। आप यहाँ पे मेरे कितने भी फ्रेश बाइंग एनालिसिस वीडियोस देखिए और मेरा आखिरी भी वीडियो देखिए। मैं खुद आपको सिंपली सजेस्ट कर दिया कि एमएसीडी इम्प्रॉपर चल रहा है, स्टॉक में डिविडेंड ओवरबॉट बाइंग के लिए स्टॉक फॉल करके उसको रिकवरी लिया है, पर मैं 164 के ऊपर कहीं पर भी फ्रेश बाइंग नहीं देख रहा हूँ। क्यों नहीं देख रहा हूँ? क्योंकि स्टॉक यहाँ पे भी जाए गिर जाएगा, यहाँ पे भी जाए गिर जाएगा, कहीं से भी जाए स्टॉक के अंदर गिरना ही है। और स्टॉक अगर ब्रेकडाउन फॉर्म करके ब्रेकडाउन ब्रेक करता है तो नो ट्रेडिंग जोन लगता है। अगर स्टॉक नीचे आके प्रीवियस ब्रेकडाउन का सपोर्ट लिया तो ठीक है, अगर प्रीवियस ब्रेकडाउन का सपोर्ट नहीं लिया तो स्टॉक नीचे आके उसी प्रीवियस ब्रेकडाउन से रिजेक्ट करेगा, जो प्रीवियस ब्रेकडाउन ये लेवल है, मैं वही बताया। अब स्टॉक क्या हुआ, ब्रेकडाउन दिया, नीचे गया, नो ट्रेडिंग जोन। मैं क्या बताया, 164 पे मैं स्टॉक को देख ही नहीं रहा हूँ। अगर स्टॉक यहाँ पे ब्रेकआउट लेता तो मैं मानता कि हम लोग यहाँ पे एंट्री करेंगे। स्टॉक क्या हुआ, नीचे आया, रिटेस्ट किया, सेम ब्रेकडाउन लेवल से हम लोगों को रिजेक्शन देखने को मिला, जैसे मैं आपको बताया। और दोस्तों आपको तो टाइम लगा है स्टॉक के अंदर कि समझने के लिए कि एनालिसिस क्या है, कितना डेढ़ महीने का टाइम गया हमारा, पर आप लोगों को समझ में आ गया प्रॉपर एनालिसिस क्या होती है। अब स्टॉक क्या कर रहा है, स्टॉक के अंदर यहाँ पे ब्रेकआउट है एंड स्टॉक का अगर आप 25 EMA देखेंगे तो 25 EMA से स्टॉक रिजेक्ट हो रहा है जो 200 EMA को जाने के लिए। अब टाटा स्टील के अंदर इम्प्रॉपर सेलिंग हो रही है और स्टॉक में यहाँ पे बॉटम फिशिंग होते हुए स्टॉक नीचे जा रहा है, तो स्टॉक में अपॉर्चुनिटी आज की डेट में बाइंग बन रही है। इतना फॉलो हुआ, मैं वीडियो एनालिसिस नहीं किया, स्टॉक पे एनालिसिस नहीं किया, वीडियो अपलोड भी नहीं किया, पर अगर आप यहाँ पे देखेंगे जैसे ही ब्रेकआउट पे ग्रीन कैंडल का क्लोजिंग दिख रहा है, 200 EMA का नज़दीक लेवल दिख रहा है, तो आज मैं फ्रेश बाइंग के लिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। तो अभी के लिए आपका जो बाइंग होगा वो बाइंग लेवल्स भी दूंगा, स्टॉक को वॉच लिस्ट भी लगा लो और आप इस बाइंग पे भी काम करो। 155 से लेके 160 के इन बिटवीन स्टॉक में एंट्री होगा। एवरेज मेरे लिए क्वेश्चन मार्क रहेगा, क्योंकि जब तक एवरेज नहीं निकलेगा लेवल ब्रेकआउट का ब्रेक करके एवरेज नहीं बना सकते। तो हम लोग डायरेक्ट टारगेट्स पे भी काम करेंगे। तो recent previous breakdown level 167 and 172, 181 ये आपके रहेंगे लेवल्स टारगेट के। और ट्रेडेड हम लोगों को ट्रेडेड वैल्यू के साथ तो टारगेट्स तो लेके चलना पड़ेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, ट्रेडेड वैल्यू इंक्लूड करते हुए 176 का 172 टारगेट दे रहा हूँ मैं, 183 का 181 दे रहा हूँ मैं, एंड 167, 172 डायरेक्ट टारगेट्स हैं। 172 पार होते ही आपको 172 का ट्रेलिंग लगा के 181 का टारगेट लेके चलना है, क्योंकि ये जो टारगेट लेवल है ये रिसेंट हाई लेवल्स के टारगेट लेवल है। सो हम लोगों को इमीडिएट भी देखने को मिलेंगे या अब तो ना भी देखने को मिले, तो हम लोगों के पास एक कंप्लीट प्रॉफिट बुकिंग होना चाहिए। तो 172 का ट्रेलिंग लेके चलिए दोस्तों। यही था मेरा लेटेस्ट अपडेट Tata Steel पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.